एपिसोड की स्टार्टिंग में युहा वांगडोंग जियाओ जियाओ को एरिना के अंदर एंटर करने के लिए कहा जाता है, जिसके बाद हुआ बिन लू और शुई को एंटर करने के लिए कहा जाता है और सभी की नजरें हुआ बिन की टीम पर और युहा की टीम पर जमी हुई होती हैं। और यान मन में कहता है कि इन फ्रेशमैन के बीच में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट टीम डिसाइड होने वाली है और ये तो वही इनकॉन्स्पिशियस लड़का है। और इस तरफ फेंग यू कहता है कि युहा, मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम मुझे डिसअपॉइंट नहीं करोगे। और इस तरफ युहा अपने आप से कह रहा होता है कि मुझे शांत होना होगा और प्रूव करना होगा कि मैं लूजर नहीं हूँ। और हम देखते हैं कि युहाओ और हुआ बिन की नजरें एक दूसरे पे ही टिकी हुई होती हैं और जैसे ही बैटल को शुरू किया जाता है तो युहा की पूरी टीम एक साथ अटैक करने लगती है और युहा चिल्लाते हुए कहता है कि हुआ बिन आ जाओ। और इस तरफ हुआ बिन भी अपनी टीम के साथ आ रहा होता है और ये कहता है कि यहाँ का सिर्फ एक ही चैंपियन है और वो मैं हूँ। और फिर हुआ बिन व्हाइट टाइगर पोजीशन को यूज करता है और इसका इस्तेमाल करते ही इसका पूरा अपीयरेंस बदल जाता है और ये अपनी पूरी ताकत को इस्तेमाल करके अटैक करने लगता है। और इस तरफ लू और शुई कहती हैं कि चलो मुझे तुम्हें संभालने दो और ये तीनों ही एक साथ इन तीनों के ऊपर अटैक करने लगते हैं और इनको आता देख युहाओ तुरंत ही मेंटल डिटेक्शन और मेंटल डिस्ट्रीब्यूशन का यूज करता है। और शुई अपनी स्किल को यूज करते हुए युहाओ से कहती है कि तुम मेरे अपोनेंट हो और इसकी ये स्किल किसी तरीके की प्यार में डालने वाली जैसी होती है जिससे कि सामने वाला इसके कंट्रोल में आ जाए, लेकिन इसका असर युहाओ के ऊपर बिल्कुल नहीं होता है। और जब शुई देखती है कि इसकी स्किल युहाओ के ऊपर काम नहीं करी है तो ये भी थोड़ी चौंक जाती है और तभी लू भी अटैक करने लगती है। और तभी हुआबिन इन दोनों से कहता है कि सबसे पहले उनके कंट्रोल सिस्टम के स्पिरिट मास्टर को बाहर करो और जो पावर अटैक सिस्टम के हैं उनमें से एक को मुझ पे छोड़ दो। और फिर शुई जियाओ जियाओ को देख के कहती है कि तो अब तुम मेरी अपोनेंट हो। और ये जब जियाओ जियाओ के ऊपर अपनी स्किल को यूज करने ही वाली थी कि तभी युहाओ इसके ऊपर सोल असोल्ट से अटैक कर देता है, जिस वजह से शुई को झटका लगता है और उसके सिर में भी दर्द होने लगता है। और बैटल को देखते हुए फांग यूमन में कहता है कि क्या ये सिचुएशन युहाओ की मेंटल डिटेक्शन और मेंटल डिस्ट्रीब्यूशन के द्वारा क्रिएट की गई है। और तभी Xiao Xiao three life soul sealing cauldron को यूज करती है और युहाओ जियाओ जियाओ और वांगडोंग की दोनों की ही मदद कर रहा होता है। और लू कहती है कि आखिर इनसे निपटना इतना ज्यादा मुश्किल क्यों है। और तभी एक काफी तगड़े क्लैश के बाद वांगडोंग युहाओ के पीछे आके लैंड करता है। तो युहाओ उससे पूछता है कि वांगडोंग क्या तुम ठीक हो। और इस तरफ हुआ बिन काफी गुस्से में होता है और ये कहता है कि तुमने अपने आप को ओवर एस्टिमेट कर दिया था, तो चलो अब बाहर में जाओ। और तभी वांगडोंग इसके ऊपर विंड कटर से अटैक कर देता है और हुआबिन इसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि तुम वापस से अपने छोटे पंखों को फड़फड़ा रहे हो अपने आप को कूल दिखाने के लिए। और जब ये वांगडोंग के अटैक को गौर से देखता है तो कहता है कि ये सही नहीं है, कुछ तो अलग है। जिसके बाद ये तुरंत ही white tiger intense light wave को यूज करता है, लेकिन वांगडोंग इसके अटैक को बड़े ही आसानी से डॉज कर लेता है। और इस नजारे को देख के शुई भी थोड़ी हैरान होती है और हुआबिन तुरंत ही पीछे हटने लगता है, जबकि शुई वांगडोंग की तरफ बढ़ रही थी और वांगडोंग अटैक करने के लिए अटैक तैयार कर रहा होता है। और इस चीज को देख के शुई मन में कहती है कि शिट, इसका टारगेट तो मैं हूँ। और इन्हें इतनी अच्छी तरीके से अटैक करता देख फेंग यू भी अचंभित होता है और कहता है कि यही आर्ट है बैटल की। और फिर शुई भी अपनी टेल से अटैक करते हुए कहती है कि मुझे दोष मत देना मेरी बेरहम टेल के लिए और एरिना के बाहर जाने में मेरा साथ दो। और इस तरफ युहा के कंधे पे वांगडोंग भी खड़ा होता है, लेकिन जैसे ही शुई की टेल इसके लगने वाली थी, ये शेडो स्टेप का यूज करके इसकी टेल से बड़ी ही आसानी से बच जाता है। और इसे ऐसा करता देख शुई के काफी तगड़े वाले होश उड़ जाते हैं और ये कहती है कि आखिर ये कैसे मेरे अटैक को डॉज कर सकता है और लगता है कि मेरा अब खेल खत्म होने वाला है। और तभी वांगडोंग अटैक कर देता है और तभी हुआबिन बीच में आके इनके अटैक को ब्लॉक कर लेता है। और हुआबिन आगे बढ़ते हुए कहता है कि मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि असली निर्दयता क्या होती है। और जब हुआबिन इनके ऊपर काफी तगड़ा वाला अटैक करने वाला होता है तभी युहा इसके ऊपर मेंटल डिस्टर्बेंस का यूज करता है, जिस वजह से हुआबिन अपना अटैक नहीं कर पाता है। और इस मौके का फायदा उठा के वांगडोंग अपने विंग से इसे इंजर्ड करने लगता है और thousand year spirit skill butterfly goddess की जीरो डिस्टेंस लाइट को यूज करता है। और ये तीनों ही अपना अपना पूरा जोर लगा रहे होते हैं, लेकिन वांगडोंग के स्किल की वजह से हुआबिन को काफी ज्यादा दर्द होने लगता है और तो और ये काफी इंजर्ड भी हो जाता है, जिसके बाद ये गुस्से से अपनी पावर को रिलीज करता है और वांगडोंग को पीछे हटने के लिए मजबूर कर देता है। और वांगडोंग कहता है कि ये सच में ये सच में एक स्पिरिट एल्डर कहलाना डिजर्व करता है और ये लगभग अनस्केच्ड है। और तभी युहा आगे आते हुए कहता है कि दाई हुआबिन ये अभी खत्म नहीं हुआ है और लो अब मेरे पाम को संभालो। और इतना कहते ही युहा अपने पाम से दाई हुआबिन के ऊपर अटैक कर देता है और युहा कहता है कि ये पाम तो सिर्फ शुरुआत है और मॉम क्या आपने ये देखा। और युहा के इस अटैक की वजह से दाई हुआबिन काफी पीछे तक चला जाता है। और कियान खुश होते हुए कहता है कि यान कैसा लगा और मैं तुमसे ज्यादा समझदार हूँ ना। और फिर यान कहता है कि कियान ये कहना कुछ जल्दबाजी हो जाएगी, लगता है कि तुम स्टार लुओ एम्पायर के व्हाइट टाइगर ड्यूक मैनर और जू फैमिली के बीच के रिलेशनशिप के बारे में भूल गए हो। और इस तरफ हुआबिन थोड़ा गुस्से में होता है और मन में कहता है कि ऐसा क्यों दिख रहा है जैसे कि उन्हें सब कुछ पहले से ही पता हो और आगे अब हम क्या करेंगे। और फिर हुआबिन कहता है कि अगर तुम लोग सच में इतने टफ हो तो हमसे हेड ऑन फाइट करो और क्यों तुम छिपते रहते हो। और फिर वांगडोंग इसका मजाक उड़ाते हुए कहता है कि लगता है कि तुम्हें टैक्टिक्स के बारे में कुछ नहीं पता है और आखिर कैसे तुम अपने आप को व्हाइट टाइगर ड्यूक का बेटा कह सकते हो। और इस बात को सुन के हुआबिन को गुस्सा आ जाता है और ये मन में कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हल्के में लेने की। और इतना कह के हुआबिन आगे बढ़ने लगता है और इस तरफ से लुओ भी भागने लगती है और इसे भागता देख जियाओ जियाओ कहती है कि हे अब तक बैटल खत्म नहीं हुई है तो तुम कहाँ पे भाग के जा रही हो। और इस तरफ वांगडोंग, युहा और जियाओ जियाओ ये तीनों ही हैरान होते हैं और कहते हैं कि आखिर ये भाग के वापस क्यों लौट रहे हैं। और युहा परेशान होते हुए मन में कहता है कि आखिर ये लोग क्या करने वाले हैं और क्या ये लोग सच में वो करने जा रहे हैं। और इस तरफ हुआबिन अपनी स्पिरिट रिंग को रिलीज करते हुए गुस्से से काफी ज्यादा पावर को रिलीज कर रहा होता है और लुओ भी इसकी तरफ अपनी स्पिरिट रिंग को रिलीज करते हुए बढ़ रही होती है, जिसके बाद ये दोनों ही एक दूसरे को गले लगा लेते हैं, जिस वजह से इनकी पावर कंबाइन होने लगती है और ये दोनों स्पिरिट फ्यूजन को यूज करने लगते हैं। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये एपिसोड भी हमारा यहीं पे खत्म होता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.